आम लोगों की तरह सब को चक्मा देकर ट्रक पर चरने लगे राहुल गाधी वीडियो देख पूरी दुनिया हुई हैरान कॉंग्रेस पार्टी के पूर्वाद्धिक्ष राहुल गाधी ने ट्रक से की गई अपनी यात्र का एक वीडियो 29 माई को सोचल मीडिया प्लैटफॉर्म पर साज हकिया है राहुल ने ट्रक में सवार होने के बाद ड्राइवरों और कंडक्टरों से बातचीत कर उनके जीवन को करीब से जाना हलाकि राहुल और उनके बीच दर्जनो सवाल हुए लेकिन एक सवाल ऐसा आया जिसने राहुल को ट्रक से बाहर देखने को मजबूर कर दिया कुछ शन चुप रहे फिर सोच कर बोले बहुत मुश्किल जॉब है ट्रक ड्राइवर प्रेम राजपूत ने पूछा आपकी सरकार आई तो हमारे लिए कुछ नियम लागू हो जाएंगे इस पर राहुल बोले ट्राई तो करेंगे वीडियो में दिखाया गया है कि राहुल गाधी ने दिल्ली से शिमला जाते हुए मुर्थल सोनीपत में ट्रक चालको से एक धाबे पर मुलाकात की कुछ देर बाद वे एक ट्रक में सवार हो गए वीडियो में दिखाया गया है कि राहुल गाधी ने दिल्ली से शिमला जाते हुए मुर्थल सोनीपत में ट्रक चालको से एक धाबे पर मुलाकात की कुछ देर बाद वे एक ट्रक में सवार हो गए राहुल ने ट्रक ड्राइवर से पूछा आपकी जॉब में क्या पैसा बढ़ता है आखरी बार कब बढ़ा था ड्राइवर ने गरदन हिलाते हुए कहा ऐसा कुछ नहीं है आपकी सरकार आई तो कुछ नियम लागू करेंगे इस पर राहुल बोले ट्राइ तो करेंगे इसके बाद राहुल ने पूछा दिवाली क्या आसपास के महीनों पैसे का कुछ फर्क पड़ता है क्या ट्रक ड्राइवर ने इस बार भी गरदन हिलाते हुए नहीं मैं जवाब दे दिया खुछ नहीं होता इस जवाब ने राहुल को सोचने पर मजबूर कर दिया वे कुछ देर तक ट्रक की खिड़की से बाहर की ओर देखते रहे सोचते रहे उसके बाद बोले बहुत मुश्किल जॉब है राहुल ने ड्राइवर से पूछा छुट्टी का क्या रहता है वह बोला कोई छुट्टी नहीं मिलती वेतन के बारे में पूछा तो जवाब मिला दस हजार सोचे दस हजार उपे में बच्चे कैसे पलते होंगे ट्रक चलाने के दौरान जीवन का कोई भरोसा भी नहीं है राहुल ने पूछा आपका कोई बीमा आदी होता है ट्रक ड्राइवर बोला साहब ऐसा कुछ नहीं है ट्रक ड्राइवर की आयू के बारे में सवाल किया तो ड्राइवर ने कहा 60 वाले भी चला रहे हैं और 70 वाले भी साहब ड्राइवर की कोई कद्र नहीं है हम सारे टेक्स भर रहे हैं टोल टेक्स दे रहे हैं इसके बाद भी कोई राहत नहीं ड्यूटी का समय तै हो यानि 12 घंटे हो जाए तो कुछ राहत मिल सकती है। राहुल ने ओवर टाइम को लेकर सवाल पूछा तो जवाब मिला कुछ नहीं मिलता। अगर माल चोरी हो जाए या खराब हो जाए तो ड्राइवर पर ही बात आती है। ऐसे में बहुत रिस्क रहता है। अगला सवाल करते हुए राहुल बोले कितने साल से ट्रॉक चला रहे हैं और कितने साल चलाओगे। इस पर ड्राइवर ने गर्दन हिला कर कहा जब तक चल रहा है। बच्चे जब तक न पढ़ लिग जाएं इस पर कौन सा इंजन है। सहब 2818 ली लैंड है। आपके बच्चे अंग्रेजी पढ़ रहे हैं। इस पर ट्रेक ड्राइवर बोला पढ़ तो रहे हैं। उन्हें क्या बनाओगे। वह बोला नौकरी चाहते हैं। सरकारी नौकरी मिल जाए तो। इसके बार ड्राइवर ने खुद ही बात आके आते हुए कहा अमीरों को गरीबों को साथ लेकर चलना चाहिए। ड्राइविंग में देखे कुछ नहीं बता। सामने वाला कैसे मूड मा आ रहा है कि साइट से कौन आ रहा है। पैसा कहां रखते हो। राहुल के जवाब में ड्राइवर बोला। इतना कहां बच्चता है क बैंकों में जमा करा दे। बच्चों की पढ़ाई लिखाई पर ही खर्च हो जाता है। जो थोड़ा बहुत बच्चता है उसे जमा करा देते हैं। फिल हाल आप इस खबर के बारे में क्या सोस्तर समस्ते हों मैं कमेंट करके ज़रूर बताईए निउस डेस्क से प्रिया। प्रिया।